दोस्तों, प्यारे बच्चों, नमस्ते। आज हम कक्षा नौ के विज्ञान की एनसीईआरटी की किताब से क्वेश्चन नंबर फाइव करने जा रहे हैं। अभ्यास प्रश्न क्वेश्चन नंबर फाइव है। क्वेश्चन नंबर फाइव परमाणु एवं अणु के अध्याय से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? निम्नलिखित यौगिकों में विद्वान तत्वों का नाम लिखिए। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है, निम्नलिखित यौगिकों में विद्वान तत्वों का नाम लिखिए। पहला है ए, बी, सी, डी। ये चार प्रश्न है, पांचवें के चार प्रश्न हैं। पहला है बुझा हुआ चूना, दूसरा है हाइड्रोजन ब्रोमाइड, तीसरा है बेकिंग सोडा, खाने का सोडा, और चौथा है पोटेशियम सल्फेट। तो बुझा हुआ चूना का सूत्र हम सबसे पहले लिखेंगे। बुझा हुआ चूना का सूत्र होता है calcium hydroxide, C A O H का होल ट्वाइस। एक कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बुझा हुआ चूना है। और इनमें यौगिकों में ये हमारा क्या है, यौगिक है। क्या है? यौगिक। ये यौगिक है। यौगिकों में विद्वान तत्वों, इसमें कौन कौन से तत्व विद्वान है? एक कैल्शियम हमारा तत्व है, कैल्शियम एक तत्व है, ऑक्सीजन है और ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन। ये तीन तत्व इसमें विद्वान है। इस यौगिक में, इस यौगिक में तीन तत्व विद्वान है, कैल्शियम, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। अगला हमारा है हाइड्रोजन ब्रोमाइड। हाइड्रोजन ब्रोमाइड का सूत्र होता है H B R, hydrogen B R, H B R. और तो हाइड्रोजन क्या है? ये पहला तत्व है हमारा हाइड्रोजन, एक तत्व है हाइड्रोजन, दूसरा तत्व है ब्रोमाइड या ब्रोमीन, ये बी आर, ये हमारा ब्रोमीन है, ये हमारा ब्रोमीन है, ये हाइड्रोजन है, ये बी वाला हो गया। अब सी है बेकिंग सोडा, खाने का सोडा, इसका सूत्र होता है sodium bicarbonate, sodium bicarbonate, इसका नाम होता है sodium bicarbonate, carbonate, sodium bicarbonate. इस सोडियम हमारा एक तत्व है, दूसरा तत्व है हाइड्रोजन, तीसरा है कार्बन और चौथा तत्व है oxygen. Sodium, hydrogen, carbon, oxygen, ये चार तत्व इसमें हैं हमारे। ये पूछ रहा प्रश्न। अगला है potassium sulphate, potassium sulphate S O four, potassium sulphate, ये के टू एस ओ फोर। तो इसमें क्या है? पोटेशियम हमारा एक तत्व है पोटेशियम, दूसरा तत्व है सल्फर, पोटेशियम ये सल्फर, और तीसरा तत्व है ऑक्सीजन। तो इसमें पोटेशियम, सल्फर, ऑक्सीजन, ये तीन तत्व चौथे में विद्वान हैं, उपस्थित हैं।